हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि deodorant मतलब Deo और perfume में क्या अंतर होता है। कई लोग तो Deo और perfume को एक ही मानते हैं, तो कई लोगों ने ये तो सोचा भी नहीं होगा कि इनमें कोई फ़र्क होता है। तो इसके अंतर और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। Deodorant, जिसे Deo के नाम से भी जाना जाता है, जो बैक्टीरिया की वजह से शरीर में बनने वाली गंध को सुगंध में बदलने के लिए शरीर पर स्प्रे किया जाता है। ये पसीने की बदबू को शरीर से हटाने और अच्छी खुशबू को शरीर में लाने के लिए लगाया जाता है। ये अधिकतर अंडर आर्म, गले, पीठ और पेट आदि पर लगाया जाता है, मतलब कि सिर्फ बॉडी पर लगाया जाता है। जबकि perfume को कपड़े पर छिड़का जाता है। एक perfume में 15 से 25% खुशबू वाला तेल और अल्कोहल मिक्स होता है। perfume को पूरे शरीर के सिर्फ कपड़ों पर छिड़का जाता है और इसकी खुशबू काफ़ी ज़्यादा होती है। Deo और perfume में क्या असली अंतर है और कुछ फैक्ट्स फटाफट देख लेते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। Deo को शरीर पर सीधे अप्लाई किया जाता है और perfume को कपड़ों पर अप्लाई किया जाता है। Deo को शरीर से पसीने की दुर्गंध को दूर करने के लिए लगाया जाता है, जबकि perfume को खुद को सुगंधित मतलब खुशबूदार करने के लिए लगाया जाता है। Deodorant में आमतौर पर खुशबू वाले तेल और सौम्य अल्कोहल की मात्रा 10 से 15% होती है, जबकि perfume में 15 से 25% खुशबू वाला तेल और अल्कोहल होता है। perfume की उत्पत्ति दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व मेसोपोटामिया में हुई, जबकि Deo की उत्पत्ति 1888 फिलाडेल्फिया के एक अज्ञात आविष्कारक द्वारा हुई। Deo को स्प्रे और रोल ऑन स्टिक के द्वारा लगाया जाता है, जबकि perfume को केवल स्प्रे के द्वारा लगाया जाता है। perfume अधिकतर Deo से महंगा होता है। perfume Deo की अपेक्षा अधिक देर तक टिकता है, मतलब इसकी खुशबू ज़्यादा देर तक रहती है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ इस जानकारी को शेयर करें। साथ ही साथ OMG Knowledge को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, ऐसी ही वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।